झारखंड की राजनीति में उथल पुथल मची हुई है। झारखंड के जो सीएम है वो पलायन कर रहे हैं दूसरे स्टेट में अपने पूरे मंत्रियों के साथ, तो वहीं दूसरी ओर बिहार में इन दिनों अवैध तरीके से संपत्ति अर्जित करने वाले धन कुबेर अधिकारियों पर नकेल कसने का सिलसिला भी लगातार जारी है। इसी क्रम में शनिवार को निगरानी विभाग ने किशनगंज में पदस्थापित ग्रामीण कार्य विभाग के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर संजय राय के पटना आवास और किशनगंज के दो ठिकानों पर एक साथ छापेमारी शुरू की, जिसमें लगभग 4 करोड़ कैश, जमीन के कागजात और ज्वेलरी बरामद किया गया है। राजधानी पटना के रूपसपुर थाना इलाके के बसंत बिहार कॉलोनी स्थित संजय राय के घर से निगरानी विभाग ने लगभग 1 करोड़ रुपए कैश के साथ जमीन के कागजात और ज्वेलरी बरामद किया है। वहीं इंजीनियर के किशनगंज ठिकाने से 3 करोड़ से अधिक की राशि बरामद की गई है। भारी मात्रा में कैश बरामद किए जाने के कारण निगरानी को रुपये गिनने के लिए मशीन लानी पड़ी। फिलहाल रुपये की गिनती जारी है। जानकारी के मुताबिक यह राशि 4 करोड़ से अधिक होने की संभावना है।
और करंटली मैं विजिलेंस में VIB में DYSP के पद पे कार्यरत हूँ। ये जो एक्यूज्ड हैं, एक्यूज्ड जो है वो किशनगंज में करंटली पोस्टेड है ऑन the executive engineer का पोस्ट पे, रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में। यहाँ पे इनके रेसिडेंशियल प्रीमाइस पे अभी अराउंड 1 CR 1 crore के लगभग का कैश का रिकवरी दिख रहा है, जिसका एग्जैक्ट फिगर जो है काउंटिंग के होने के बाद, मशीन से काउंटिंग होने के बाद बताया जाएगा। इसके अलावा कुछ ज्वेलरी भी बरामद हुआ है, जिसको हम लोगों ने वैल्यूअर से वैल्यूएशन के बाद फिगर दे पाएंगे।
इस पर ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ते हैं किशनगंज से हमारे सहयोगी मुनव्वर से। मुनव्वर, जिस तरह से पटना और किशनगंज में निगरानी विभाग ने छापेमारी की है और इतनी भारी मात्रा में रकम बरामद हुआ है, इस पर क्या कुछ अपडेट्स हैं आपके पास?
ग्रामीण कार्य विभाग के कार्यपालक अभियंता संजय कुमार राय के जो है यहाँ पे किशनगंज में 3 ठिकाने में जो है निगरानी विभाग के द्वारा जो छापेमारी की जा रही है और उसमें से जो है एक निजी इंजीनियर है उसका ओम प्रकाश यादव जी है, उनके किराए के मकान में तथा उनके जो है अकाउंटेंट है एक खुर्रम सुल्तान के नाम से, उनके भी एक इसमें किराए के मकान में जो है छापेमारी की गई है, जिसमें अब तक जो है करीब जो है 3 करोड़ के लगभग जो है किशनगंज में जो है राशि बरामद हो चुकी है और स्टेट बैंक से जो है दो दो मशीन जो है लाया गया है रुपये को गिनने के लिए।
मुनव्वर,
और सुबह से ही जो छापेमारी
दोनों जगह की छापेमारी में अब तक 4 करोड़ की राशि बरामद की गई है और इतनी भारी मात्रा में राशि बरामद हुई कि उसे गिनने के लिए मशीन मंगाना पड़ा है।
दो दो मशीन आई है, स्टेट बैंक के माध्यम से दो दो मशीन लाके गया है और इसमें लगभग 13 सदस्य जो है निगरानी की टीम है और सभी जो है कर्मी अधिकारीगण जो है राशि की गिनती की जा रही है। अभी तक जो है अंतिम परिणाम नहीं आया है और अनुमानतः जो है वो निगरानी विभाग के जो है DSP जो है अरुण कुमार पासवान जी के अनुसार जो है कहना है जो ये राशि जो है करीब 4 करोड़ के पास जो है जा सकती है।